नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ पाँच, देश सेवा। आपको पता है ना कि हमने अपनी आज़ादी को प्राप्त करने के लिए हमारे बहुत से वीर सैनिकों ने अपना तन, मन, धन सब कुछ सर्वस्व कर दिया। उन वीर सैनिकों में आपने बहुत के नाम सुने हैं, भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्रपाल, बहुत से ऐसे नाम हैं जिनको अगर हम एक माला में गुथने चले तो वो माला कभी पूरी नहीं होगी। तो आज हम उन्हीं में से एक के बारे पढ़ें, आज हम उन्हीं में से एक के बारे में ये पाठ पढ़ने वाले हैं जिनका नाम है सुभाष चंद्र बोस। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये उनका बहुत सर्वप्रमुख नारा था। उन्होंने हमारे देश के लिए बहुत कुछ किया। आज उन्हीं के जीवन से जुड़ी हुई एक घटना इस पाठ में प्रस्तुत की गई है, जहां पर वो अपने दोस्तों से मिलने आते हैं और वो अपने पूरे व्यक्तित्व के बारे में अपनी बात रखना चाहते हैं कि वो अपने माता-पिता की आज्ञा का उल्लंघन भी नहीं करना चाहते, परंतु वो देश सेवा भी करना चाहते हैं। अब यहाँ पर माता-पिता की आज्ञा का उल्लंघन इसलिए बोला क्योंकि उनके माता-पिता चाहते थे यहाँ पर कि वो आईसीएस की परीक्षा पास करे। अब आईसीएस की परीक्षा उस समय ब्रिटिश राज के अंतर्गत हुआ करती थी। आईसीएस की परीक्षा पास करना मतलब ब्रिटिश अधिकारियों के अधीन होकर काम करना, जो उनके व्यक्तित्व से मेल नहीं खाता था। तो यहाँ पर इसी घटना को प्रस्तुत किया गया है। आइए शुरू करते हैं। एक शाम प्रेसिडेंसी कॉलेज कोलकाता के सहपाठी मिस्टर दिलीप कुमार रॉय कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय लंदन के छात्रावास के कक्ष में अध्ययन में व्यस्त थे। विश्वविद्यालय में कानून के छात्र थे और साथ ही आईसीएस की तैयारी भी कर रहे थे। अब यहाँ पर बताया गया है आपको एक दृश्य जहाँ पर अ, मिस्टर दिलीप कुमार रॉय हैं, जो कि एक कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के अध्यार्थी हैं और लॉ पढ़ रहे हैं वहां पर। हेलो मिस्टर रॉय कहते हुए आगंतुक ने निश्चिंता पूर्वक राय के कमरे में प्रवेश किया और राय की तन्मयता भंग हो गई। तन्मयता भंग होना मतलब जितनी तल्लीनता और ध्यान से वो पढ़ रहे थे, उनका वो ध्यान जो था वो भंग हो गया था। राय ने आश्चर्यचकित दृष्टि से आगंतुक को देखा और तुरंत ही उसकी ओर बड़े आत्मीय भाव से झपटते हुए बोले, अरे अरे सुभाष, तुम? हर्षातिरेक के कारण उनका कंठ अवरुद्ध हो गया। मतलब जब हम किसी को देखकर बहुत खुश होते हैं तो हमारे आंखों में आंसू आ जाते हैं, हमारा गला भर जाता है आंसुओं से या पानी से, जो भी कह ले। तो उनका गला जो था वो भरा गया और उन्होंने सुभाष को अपनी बाहों में जकड़ लिया। एक दोस्त बहुत दिन बाद मिला था, उसकी खुशी वो यहाँ पर जाहिर कर रहे थे। स्मृतियों के झंझावात ने दोनों को बड़ी देर तक एक दूसरे के हृदय के निकट संजोए रखा। स्मृतियों का झंझावात मतलब बहुत दिनों की पुरानी यादों का तूफान, मतलब वो यादें जो थी वो एक साथ इकट्ठी होकर के वहां पर आ रही थी। जब तूफान का दौर कुछ कम हुआ तो मिस्टर राय ने आश्चर्यजनक भाव से कहा, तुम कब आए मित्र?
तुम और लंदन, ये दृश्य मेरे लिए महान आश्चर्य का विषय है। लेकिन साथ ही तुम्हें यहाँ पाकर मैं बहुत प्रसन्न हूँ। उसका गला, उसका कंठ फिर अवरुद्ध हो गया। मतलब उसे अपने दोस्त को देख करके इतनी खुशी हो रही थी कि खुशी में उसके आँसू निकल रहे थे। सुभाष कुछ क्षणों तक चुपचाप अपने मित्र के आह्वान एवं भाव भंगिमा का अध्ययन करते रहे और राय की दृष्टि पटल पर कुछ ही क्षणों में सुभाष के क्रांतिकारी स्वरूप की सारी स्मृतियाँ कौंध गई। भाषा बहुत यहाँ पर जो शब्द है कठिन लिए गए हैं। यहाँ पर उन्होंने आह्वान का मतलब बुलाने का, जिस ढंग से उन्होंने अपने मित्र को बुलाया था, दृष्टि पटल मतलब उनके जो दिमाग में जो यादें चल रही थी वो कुछ। क्रांतिकारी स्वरूप की स्मृतियाँ कौंध गई मतलब सुभाष जो थे वो एक क्रांतिकारी कहे जाते थे क्योंकि गरम दल के सदस्य थे, उन्हें गुस्सा जल्दी आता था, अंग्रेज़ों के खिलाफ उनके मन में बहुत ज़्यादा जो ज्वाला थी वो भरी हुई थी। तो उनके क्रांतिकारी जो व्यक्तित्व था उसकी सारी यादें मिस्टर राय को आने लगी थी। सुभाष, वही सुभाष जो कॉलेज में प्रवेश करने के साथ ही विद्यार्थियों के आकर्षण और श्रद्धा का सेतु बन गया था, वही सुभाष जो एक रात में मेरे मानस का नायक बन गया, वह सुभाष जो सच्चरित्रता, दुस्साहस और निर्भीकता के लिए प्रसिद्ध रहा। अब यहाँ पर वो बता रहे हैं सुभाष की विशेषताएँ कि सुभाष में क्या-क्या विशेषताएँ थी। जैसे ही उसने कॉलेज में एडमिशन लिया था, सभी विद्यार्थी उसके व्यक्तित्व और उसके जो कृतित्व था उसके लिए पीछे दौड़ते थे। सुभाष का बोलना इतना गजब का होता था कि उसको सुने बिना लोग वहाँ से जाते नहीं थे। सुभाष में बहुत साहस था, वो निर्भीक था, डरता नहीं था किसी से भी। आगे बढ़ते हैं साथियों, जिसने अंग्रेज प्रोफेसर ऑटम के गाल पर भरी कक्ष में थप्पड़ मारकर भारतीय विद्यार्थी के स्वाभिमान की रक्षा की थी, यह वही सुभाष ही तो था। मतलब वो ये बता रहे हैं कि अंग्रेजी राज में भी सुभाष किसी से नहीं डरते थे, जबकि उस समय हमारा देश गुलाम था, हम डर कर रहते थे। पर सुभाष एक ऐसा व्यक्तित्व था जिसने अपने ही कॉलेज में, उसी कॉलेज की कक्षा में अपने एक ब्रिटिश अधिकारी को, अपने ब्रिटिश प्रोफेसर को एक थप्पड़ मार दिया था। शायद उन्होंने कुछ गलत कहा होगा। वैसे हमारे अध्यापक के समक्ष इस तरह का व्यवहार गलत है बच्चों, कि अपने अध्यापक को ही हम थप्पड़ मार दें या उनसे गलत आवाज में बात करें। लेकिन क्योंकि वो एक क्रांतिकारी थे और वो समझते थे कि ये लोग हमारे देश में हमारे ऊपर ही राज कर रहे हैं, इसलिए उनके मन में ये बहुत गुस्सा था। किन विचारों में खो गए मिस्टर राय? सहज मुस्कान के साथ सुभाष ने राय के कंधे को झकझोरा और स्मृतियों की दृश्यावली विलुप्त सी हो गई। मतलब जब सुभाष ने उन्हें हिलाया तो जिन यादों में वो खोए हुए थे वो सारे सीन जो थे वो वहां से हट गए और वापस वो वास्तविक स्थिति में आ गए। तुमको देखते ही अतीत की स्मृतियां सजीव हो उठी। तुम्हारा यहाँ आना मेरे लिए वास्तव में अचरज का विषय है। अब वो दोनों दोस्त जो हैं आपस में बातें कर रहे हैं और एक दूसरे को देख करके खुश हो रहे हैं। अब ये जो इनकी बातचीत है उसमें ही हमें पता चलेगा कि सुभाष आईसीएस की परीक्षा क्यों नहीं देना चाहते थे। क्यों, क्या मेरे लिए यहाँ आना वर्जित था? वर्जित मतलब मना था।
एक कुर्सी पर बैठते हुए सुभाष ने सरल मुस्कान के साथ कहा, <laughs> नहीं नहीं, वर्जित तो नहीं, लेकिन मुझे अच्छी तरह याद है कि तुम कहा करते थे कि अध्ययन समाप्त करने के बाद मेरा प्रमुख उद्देश्य भारत को स्वतंत्र कराने का प्रयास होगा। तुम थे भी तो ब्रिटिश शासन के घोर विरोधी। अब वो कह रहा है कि तुम तो कहते थे मैं कभी लंदन आऊँगा ही नहीं, पढ़ने के बाद मैं सीधा वहाँ जाऊँगा जहाँ क्रांतिकारी लोग होते हैं। हाँ, इसीलिए मेरा यहाँ आना अचरज का विषय है, किंतु मेरा अध्ययन अभी समाप्त कहाँ हुआ है। अध्ययन के साथ अनुभव की भी आवश्यकता होती है। जब तक किसी शासन की नीतियों का निकट से अनुभव न किया जाए तो विद्रोह का प्रयास सफल नहीं हो सकता। क्या तुम बार एट लॉ के लिए आए हो? यहाँ पर राय ने उससे पूछा। नहीं, सोचा एक पंथ दो काज हो जाएगा। वॉर एट लॉ के साथ ही आईसीएस की परीक्षा में बैठना चाहता हूँ। आईसीएस में बैठने के लिए? मारे आश्चर्य, मिस्टर राय की आँखें फटी की फटी रह गई। उन्हें अपने कानों पर विश्वास ही ना हुआ। तुम आईसीएस में बैठ रहे हो? राय का स्वर अत्यधिक विस्मय सूचक था। उत्तर में सुभाष ने अल्लड़ मुस्कान बिखेर दी। <laughs> अरे हाँ, इस तरह उन्होंने जवाब दिया। राय के मानस पटल पर एक वर्ष पूर्व की स्मृतियाँ सजीव हो उठी, जब वे लोग कैम्ब्रिज में पढ़ने के लिए भारत से प्रस्थान करने वाले थे। अब एक साल पहले का सीन जो है राय को याद आ रहा था, जब वो कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में पढ़ने जाने वाले थे। उस समय सुभाष ने दृढ़ शब्दों में इसका विरोध किया था और कहा था कि वे कैम्ब्रिज जाना कभी पसंद नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि एक ब्रिटिश विश्वविद्यालय था और एक ब्रिटिश अधिकारी, ब्रिटिश लोग, ब्रिटिश सेना ही हम पर राज कर रहे थे, इसलिए वो वहां कभी भी नहीं जाना चाहते थे। और आज वही सुभाष कैम्ब्रिज में एक सीट पाने के लिए उत्सुक थे। राय के अथक प्रयास से सुभाष को उन्हीं के साथ फिट्स विलियम हॉल में प्रवेश मिल गया। उनके इस कार्य के प्रति सुभाष ने अपनी संपूर्ण कृतज्ञता प्रकट की थी। कृतज्ञता मतलब जब हमारे लिए कोई व्यक्ति काम करता है और हम उसे धन्यवाद कहते हैं तो हम उसके प्रति कृतज्ञ होते हैं। तो ये कृतज्ञता का भाव है यहाँ पर। अपने विशाल व्यक्तित्व से सुभाष ने राय को ही नहीं बल्कि समस्त सहपाठियों को अभिभूत कर दिया, मतलब प्रसन्न कर दिया। सभी सहपाठी उन्हें बहुत चाहने लगे थे। उनकी प्रतिभा के आकर्षण ने प्रत्येक को उनका अनुगामी और प्रशंसक बना दिया था। अनुगामी मतलब उनके अनुसार चलने वाला। अनुगामी जब हम किसी का अनुसरण करते हैं उन लोगों को अनुगामी कहा जाता है। मतलब अब सब लोग जो है वो सुभाष का अनुसरण करते थे और उसके प्रशंसक थे। आए दिन वहां उनकी मित्र मंडली में विभिन्न विषयों पर चर्चा होती थी। इन गोष्ठियों में सुभाष सभी सहपाठियों के केंद्र बिंदु होते थे। सेंटर ऑफ अट्रैक्शन जिसे आप बोलते हैं ना इंग्लिश में, तो केंद्र बिंदु होना मतलब सभी सहपाठी सुभाष के आसपास ही इकट्ठे हुआ करते थे। वार्ता का विषय मुख्यतः देश विदेश की राजनीति हुआ करती थी। एक दिन बातों ही बातों में राय ने पूछा, अचानक ही तुम्हारे विचारों में परिवर्तन कैसे हो गया सुभाष?
परिवर्तन? कैसा परिवर्तन? सुभाष ने सहज भाव से कहा। यही कि देश सेवा का संकल्प छोड़कर आईसीएस बनने का विचार कैसे आ गया? राय ने अपना प्रश्न स्पष्ट किया। अब वो पूछ रहे हैं कि तुमने तो देश सेवा का संकल्प लिया था, तुमने तो ये वायदा किया था कि मैं अध्ययन पूरा करने के बाद देश की सेवा में लगे रहूँगा, फिर ये आईसीएस की परीक्षा कैसे? इंडियन सिविल सर्विस जिसे हम बोलते हैं ना बच्चों आजकल, उस समय अंग्रेजों ने इस परीक्षा की शुरुआत की थी और इस परीक्षा को पास करना मतलब ब्रिटिश काल में, ब्रिटिश राज में एक बहुत बड़ा अधिकारी के पद को प्राप्त करना। तो सुभाष कह रहे हैं, मेरा वह संकल्प अपने स्थान पर ही अभी भी अड़िग है। दृढ़ता के साथ आगे सुभाष ने कहा कि देखो राय, आईसीएस बन जाना किसी भी मूल्य पर मेरे चिर संचित आकांक्षाओं पर कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं डाल सकेगा। अपनी इच्छाओं और आकांक्षाओं को सदैव दबाकर इंडियन सिविल सर्विस की अफसरी करना सर्वथा असंभव है। अब यहाँ पर वो कह रहे हैं कि मेरी जो इच्छा थी कि मैं देश की सेवा करूँ, वो मेरी आज भी इच्छा है और मेरा ये दृढ़ संकल्प है कि मैं कभी भी ब्रिटिश अधिकारियों की सेवा नहीं करना चाहता, ना ही मैं उनके राज में कोई अधिकारी बनना चाहता हूँ। पर फिर भी वो आईसीएस क्यों दे रहे हैं, ये हमें आगे पता चलेगा। तो फिर प्रतियोगिता में बैठने का तात्पर्य, राय की विस्फारित दृष्टि सुभाष की ओजस्वी मुखमंडल पर टिकी रह गई। विस्फारित दृष्टि मतलब हम जब किसी को बड़ी बड़ी आँखें करके देखते हैं ना, आँखें फाड़ कर देखना किसी आश्चर्यजनक बात का पता लगने पर, तो वो होता है विस्फारित नेत्र। तो वो कह रहे हैं कि उनकी जो आश्चर्यजनक वाली आँखें थी वो उनके ओजस्वी तेज मुखमंडल पर टिकी रह गई। आईसीएस में बैठना मेरी अपनी आकांक्षा नहीं है। वो कह रहे हैं कि आईसीएस में बैठना मेरी इच्छा नहीं है, यह तो माता-पिता के आदेश का पालन है, मैं कर्तव्य का निर्वाह कर रहा हूँ, अन्यथा आईसीएस का मेरे व्यक्तिगत आकांक्षाओं से कोई संबंध नहीं है। राय, मैं भारत का स्वतंत्र पूत हूँ, स्वतंत्रता का स्वप्न मेरा स्वप्न है। मैं अपनी इसी आत्मविश्वास के साथ अपने पथ पर चलूँगा, चाहे मेरा स्वप्न छिन्न भिन्न हो जाए और फूलों से भरा रास्ता शूल और कांटों से क्यों न भर जाए। अपने पिता की हठकारिता और उस संरक्षक दबाव को मैं कभी नहीं क्षमा कर सकता, जिसके कारण मुझे आईसीएस में बैठने के लिए विवश होना पड़ा। तुम्हें यह जानकर अचरज होगा कि गुप्त रूप से मैंने यह शपथ ले रखी है कि यदि आईसीएस हो भी गया, जैसा कि मुझे विश्वास है, तो मैं इस पद को त्याग दूँगा। अब आपको पता लगा ना इस पैराग्राफ में कि यहाँ पर सुभाष कह रहे हैं कि वह आईसीएस की परीक्षा में नहीं बैठना चाहते, ना ही उस परीक्षा को पास करना चाहते हैं, लेकिन क्योंकि उनके पिता का यह सपना है कि उनका पुत्र आईसीएस अधिकारी बने और अपने माता-पिता की आज्ञा को वो कभी भी टाल नहीं सकते। ऐसे थे सुभाष। उनका अपना व्यक्तित्व तो था ही, पर साथ ही साथ जिन माता-पिता ने उन्हें जन्म दिया था उन पर भी वो पूरा विश्वास रखते थे और उनकी जो इच्छाएँ थी, जो आकांक्षाएँ थी, उन्हें भी पूरा करना चाहते थे। कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे मम्मी पापा हमें बहुत कुछ समझाते हैं, बहुत कुछ कहते हैं, पर हम केवल अपनी ही जिद पूरी करते हैं। लेकिन यहाँ पर सुभाष को अपनी भी जिद पूरी करनी थी और अपने माता-पिता की आज्ञा का पालन भी करना था, तो वही वो कर रहे थे। और सुभाष के इस अंतिम वाक्य को सुनकर सभी उपस्थित छात्र वहाँ पर स्तंभित रह गए।
आश्चर्यचकित रह गए कि आईसीएस की परीक्षा बैठेगा, पास भी करेगा, पर पास करने के बाद वो उसे छोड़ भी देगा। वास्तव में उन दिनों किसी भी भारतीय के लिए आईसीएस पद प्राप्त करना एवरेस्ट विजय के समान था। उसे प्राप्त करके त्याग देने की घोषणा करना एक अभूतपूर्व व असाधारण घोषणा थी। उस क्षण से तो सुभाष के प्रति लोगों की श्रद्धा, जिज्ञासा और उत्सुकता अपने चरम सीमा पर पहुँच गई थी। अब यहाँ पर सब लोग और ज़्यादा सुभाष को चाहने लगे। क्यों? क्योंकि आईसीएस की परीक्षा पास करना एक बहुत ही कठिन कार्य था उस समय के लिए। पहली बात तो ये परीक्षा होती बहुत कठिन थी। दूसरा, क्योंकि वो एक भारतीय थे जिनके लिए उस परीक्षा में बैठना ही बहुत बड़ा मुश्किल काम था और उसको पास करने के बाद उसे छोड़ देना, तो सभी छात्र जो वहाँ पर थे वो आश्चर्यचकित रह गए, स्तंभित रह गए और सुभाष के प्रति और ज़्यादा नतमस्तक हो गए। सुभाष केवल वाद विवाद में ही प्रखर, व्यवस्थित और कुशल न थे। प्रखर मतलब बुद्धिमान, चतुर, बहुत चालाक, व्यवस्थित मतलब बहुत सोच समझकर बोलने वाले, और कुशल तो आपको पता ही है। वरन उनकी इस समस्त अभिव्यक्तियों का साक्षात दर्शन उनके दैनिक जीवन में भी होता था। वे दूसरे के गुणों की प्रशंसा करते थे। सुभाष केवल वाद विवाद में ही प्रखर, व्यवस्थित और कुशल न थे, वरन उनकी इन समस्त अभिव्यक्तियों का साक्षात दर्शन उनके दैनिक जीवन में भी होता था। अब सुभाष जब किसी से बातचीत करते थे तो वो वाद विवाद करते थे, अपना तर्क रखते थे और उस तर्क रखने में वो बहुत ही चतुर थे, बहुत सोच समझ कर बात करते थे। वे दूसरों के गुणों की प्रशंसा करते थे। वे अंग्रेजों की स्फूर्ति और अनुशासन प्रियता से बहुत प्रभावित थे। वे स्वयं भी इन गुणों का पालन करते थे। उनमें वाक शक्ति और संघर्ष की अपूर्व क्षमता थी तथा वे प्रतिद्वंदी को पराजित करने में अपनी संपूर्ण शक्ति लगा देते थे। अगर वो किसी बात पर तर्क करते थे, वाद विवाद करते थे या अपनी बात रखना चाहते थे तो उनके पास पूरे सबूत होते थे। पूरे अनुभवों के आधार पर वो अपने सामने वाले को हराने की ताकत रखते थे। उनका जीवन अत्यंत व्यवस्थित था और व्यवस्था के प्रति उनकी सावधानी दैनिक जीवन में कदम कदम पर दिखाई देती थी। उनका कक्ष अत्यंत साफ सुथरा और व्यवस्थित था। उनमें वैभव विलास की किसी वस्तु के लिए स्थान ही न था। कोई भी वस्तु ऐसी नहीं थी जिससे रईसी अथवा भड़कीलापन टपकता हो। किताबें, कपड़े आदि सभी कुछ उचित स्थान पर रखे होते थे। उनके कपड़े भड़कीले नहीं होते थे, फिर भी वे स्वच्छ और दाग रहित होते थे। किसी ने उनके पाजामे को मुड़ा तुड़ा नहीं देखा और उनका कोट भी स्त्री किया हुआ रहता था। उनके कार्य और कथन में एक रूपता थी और यह उनके व्यक्तित्व की सबसे बड़ी विशेषता थी। यहाँ पर उनके व्यक्तित्व के बारे में बताया गया है कि सुभाष बहुत साफ सुथरे रहते थे, उनका कक्ष व्यवस्थित रहता था। किसी भी भोग विलास की वस्तु, मतलब हम जब पढ़ते हैं तो हमें आईफोन भी चाहिए, हमें तरह तरह के गैजेट्स भी चाहिए, हमें सब कुछ चाहिए, पर वो केवल पुस्तकों पर रहते थे। उनके कमरे में पुस्तकें और उनके कपड़े बहुत व्यवस्थित रहते थे। उनकी कथनी और करनी भी एक थी। कथनी करनी एक होना मतलब हम कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं। लेकिन सुभाष के व्यक्तित्व की प्रमुख विशेषता थी कि वो जो कहते थे वह करते भी थे। उनके आईसीएस में सफल असफल होने की जिज्ञासा आशंका रखने वाले लोग बड़ी व्यग्रता से उस क्षण की प्रतीक्षा कर रहे थे जब सुभाष सफलता प्राप्त करके आईसीएस को ठोकर मारेंगे।
और एक दिन वह रोमांचक अवसर आ ही गया। केवल आठ महीने की छोटी सी अवधि में सुभाष ने न केवल आईसीएस की परीक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की, बल्कि प्रतियोगियों में उनका चतुर्थ स्थान रहा। इतना ही नहीं, निबंध लेखन में उन्होंने कीर्तिमान स्थापित किया। अब यहाँ पर सुभाष को अपने ऊपर पूर्ण विश्वास था कि वो आईसीएस की परीक्षा पास करेंगे। उन्होंने वो परीक्षा पास भी की और पूरे विश्व में उन्हें चौथा स्थान मिला वहाँ पर। पिता की चुनौती का ज्वलंत उत्तर देने वाले सुभाष की प्रतिभा और क्षमता का लोहा अंग्रेज़ प्रोफेसरों को भी मानना पड़ा। किंतु उस क्षण जैसे समस्त वायुमंडल स्तब्ध रह गया जब सुभाष की एक घोषणा प्रकाशित हुई, जिसके अंतर्गत उन्होंने भारत के तत्कालीन ब्रिटिश राज्य सचिव लॉर्ड लिंटन को संबोधित करते हुए लिखा था, मैं एक विदेशी सत्ता के अधीन कार्य नहीं कर सकता। इस घोषणा से ब्रिटिश अधिकारियों में खलबली मच गई। सुभाष जी को पद त्यागने के कारणों पर प्रकाश डालने हेतु साक्षात्कार के लिए बुलाया गया। साक्षात्कार मतलब इतना बड़ा फैसला उन्होंने लिया तो उनके हर आदमी उनका इंटरव्यू लेना चाहता था, हर न्यूज़पेपर उन्हें छापने के लिए अपने अपने यहाँ स्थान देना चाहता था। साक्षात्कार में सुभाष ने दृढ़ और स्पष्ट शब्दों में कहा, मेरे विचार से जो व्यक्ति देश सेवा का संकल्प रखता हो वह ब्रिटिश राज्य के प्रति वफादार कैसे रह सकता है? मैंने अपने हृदय और आत्मा की संपूर्ण निष्ठा के साथ भारत की सेवा करने का संकल्प लिया है। अतः मुझसे ब्रिटिश सरकार के अधीन अफसरशाही का निर्वाह नहीं हो सकेगा। यह वह अभूतपूर्व घटना थी जिसने इंग्लैंड और संपूर्ण भारत में तहलका मचा दिया। बच्चों, आज भी हम जब अपने क्रांतिकारियों, अपने शहीदों के बारे में पढ़ते हैं तो उनमें सुभाष चंद्र बोस का नाम अग्रणी अक्षरों में लिखा हुआ है, अग्रणी पंक्ति में लिखा हुआ रहता है, क्योंकि इनका व्यक्तित्व इतना दृढ़ था, इनका कृतित्व भी इतना दृढ़ था कि अपने कहे हुए शब्दों से ये एक पल के लिए भी पीछे नहीं हटते थे। और उनकी इतनी दृढ़ निष्ठा और इतनी ताकत ने उन्हें आईसीएस की परीक्षा को भी पास करवाया। लेकिन वो देश सेवा का संकल्प कर चुके थे, इसलिए उन्होंने इतनी बड़ी परीक्षा को पास करने के बावजूद भी उस पद को त्यागा और देश सेवा के लिए समर्पित रहे। आज भी हमें जरूरत है ऐसे ही छात्रों की, ऐसे ही विद्यार्थियों की, ऐसे ही देश के नागरिकों की, जो अपने देश को प्रगति के पथ पर अग्रसर बढ़ाकर और उन्नति के पथ पर अग्रसर बढ़ाकर भारत देश का नाम स्वर्ण अक्षरों में लिखवा सकें। उम्मीद है कि आप में से बहुत से छात्र इस पाठ को पढ़ रहे होंगे और अभी सुन भी रहे होंगे, तो आप में भी ऐसी ही देशभक्ति का जज्बा उठ रहा है ना? तो उम्मीद है आप लोग भी अपने माता-पिता की आज्ञा का पालन करेंगे, अपने कर्तव्यों का निर्वाह करेंगे, अपनी कथनी और करनी को भी एक ही रखेंगे।